अस्सलाम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। हाज़िर हूँ MFenglishcenter से। तो स्टूडेंट, आज जो है हम अपना टॉपिक 1.2 करेंगे और चैप्टर नंबर जो है हमारे पास 1 है। और चैप्टर नंबर 1 का जो नाम है हमारे पास physical quantities and measurement. ठीक है, तो इसका जो टॉपिक है वो मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट। तो इसके ऊपर जो है हम आज पढ़ेंगे कि मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट क्या होते हैं और हम किस तरह से जो है वो physical quantities को मेजर करने के लिए इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपको लेंथ जो है वो मेजर करनी है तो आप अपने हाथों से तो नहीं करेंगे, आप जो है वो इंची टेप और दूसरी चीज़ों का जो है वो इस्तेमाल करते हैं मेजरमेंट के लिए। ठीक है, तो इसी तरह से मुख्तलिफ़ जो है वो इंस्ट्रूमेंट आते हैं, जैसे कि एक वॉच, ये भी एक मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट है। तो मुख्तलिफ़ चीज़ों को मेजरमेंट करने के लिए मुख्तलिफ़ जो है वो इंस्ट्रूमेंट है। तो आज डिटेल में पढ़ेंगे, इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि अच्छी तरह से तमाम चीज़ों को एक्सप्लेन करूँ। तो student, class 9 new English book और class 9 की न्यू मैथ की बुक और फ़िज़िक्स, ये तीनों बुक्स जो हैं मैं आपको कवर करवा रहा हूँ, जिसमें से class 9 new English book पर तो मैं तमाम लेक्चर अपलोड कर चुका हूँ। तो अगर आपने पढ़ना है तो प्ले लिस्ट विजिट कर लें, जौन सा यूनिट जौन सी एक्सरसाइज चाहिए आपको वहाँ मिल जाएगी। और मैथ और फिज़िक्स जो है मैंने आपको शुरू, शुरू करवा दी है, इंशाल्लाह जल्द से जल्द कंप्लीट करा दूँगा और इनके नोट्स भी बना लूँगा। तो अगर आपको इंग्लिश के नोट्स चाहिए हो तो आप मुझसे कांटेक्ट करिएगा, प्रोवाइड कर दूंगा। अच्छा, यहाँ पर जो है अब बात कर लेते हैं कि मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट्स होते क्या हैं, जैसा कि मैंने थोड़ा बहुत आपको बता दिया। अच्छा, इंग्लिश में जो लिखा हुआ है पहले से थोड़ा सा वो पढ़ देता हूँ, उसके बाद पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा। Physics is much concerned with matter and energy and the interaction between them, which is explained with the help of describing the mathematical relation between various physical quantities. देखें यहाँ क्या कहा जा रहा है कि फ़िज़िक्स जो है वो किन चीज़ों से ताल्लुक़ रखती है, ये बताया जा रहा है आपको। देखिए फ़िज़िक्स जो है वो मैटर से ताल्लुक़ रखती है, यानी सॉलिड, लिक्विड, गैस, इससे जो है वो ताल्लुक़ रखती है। अच्छा, हमारे पास जो एनर्जी होती है, यानी मुख्तलिफ़ हमारे पास एनर्जीज़ के सोर्सेज होते हैं, heat energy, electrical energy, mechanical energy, और एनर्जीज़ और मैटर के दरमियान क्या इंट्रैक्शन होता है, क्या ताल्लुक़ होता है, ये जो है हमें बताया जाता है। अच्छा, यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि आप किसी भी चीज़ को किस तरह पहचानते हैं। किसी भी चीज़ को अगर आपने पहचानना है तो किस तरह पहचानेंगे, उसकी नेचर से पहचानेंगे। अच्छा, अब अगर हीट एनर्जी है तो उसकी क्या नेचर होगी, वो जो है वो गर्म होगी, टेम्परेचर हाई होगा। अब अगर जो है आपके पास कोई बर्फ़ है, ये भी एक एनर्जी है, तो अगर आप उसको हाथ में लेंगे तो वो कोल्ड होगी, उसको आपको ठंडक महसूस होगी। तो किसी भी चीज़ को आप उसकी नेचर से पहचानते हैं, जैसा कि इंसान भी जो है वो अपनी नेचरों से पहचाने जाते हैं। अब आपने लेंथ को जो है वो पहचानना है, तो कैसे पहचानेंगे लेंथ को? वो जो है लंबी होगी, लंबाई में होगी, हमारे पास वो जो है जगह घेर रही होगी। अब आपने किसी मास को पहचानना है तो कैसे पहचानेंगे, उसका वज़न होगा। तो टाइम को पहचानना है, कैसे पहचानेंगे कि वो गुज़र रहा होगा। तो इसी तरह से मुख्तलिफ़ चीज़ों को पहचानने के लिए हमारे पास हर चीज़ का नेचर होता है, जिसकी वजह से हमें हम उसको पहचानते हैं। तो हमारे पास बहुत सारी physical quantities हैं, जैसे कि लेंथ, मास, टाइम और वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, फोर्स। तो ये सब जो है वो physical quantities हैं। अच्छा, physical quantities को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, ये बात आप याद रखिएगा। physical quantity को कितने हिस्सों में तकसीम किया गया है? दो। सबसे पहली क्वांटिटी है फंडामेंटल quantities. सबसे पहली क्वांटिटी का क्या नाम है? फंडामेंटल quantities. और दूसरी quantities क्या है? ड्राइव physical quantities या ड्राइव quantities भी कहा जा सकता है। तो सबसे पहली क्वांटिटी है फंडामेंटल quantities, दू-, दूसरी जो क्वांटिटी है वो ड्राइव physical quantities. अब ये फिजिकल और ये quantities होती क्या हैं? देखिए, फंडामेंटल quantities को समझना बहुत आसान है। वो quantities जो कि किसी से ताल्लुक़ नहीं रखती हों, इंडिपेंडेंट हों, यानी आपको यहाँ पर फंडामेंटल quantities का जो है वो चार्ट दिया हुआ है और यहाँ इस चार्ट में जो यूनिट लिए जाएंगे वो ऐसा यूनिट लिए जाएंगे। हमारे पास ज़्यादातर जो यूनिट इस्तेमाल होते हैं वो ऐसा यूनिट होते हैं, ठीक है, ऐसा यूनिट इस्तेमाल होते हैं। अच्छा, लेंथ एक फंडामेंटल क्वांटिटी है, यानी इसको डिफ़ाइन करने के लिए किसी और क्वांटिटी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फॉर एग्जांपल वेलोसिटी है, अगर आपको वेलोसिटी को डिफ़ाइन करना है तो आपको लेंथ की और टाइम की ज़रूरत पड़ती है, तब जाके आप जो है वो वेलोसिटी को डिफ़ाइन कर सकते हैं। लेकिन लेंथ को डिफ़ाइन करने के लिए किसी भी क्वांटिटी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि ये एक फंडामेंटल क्वांटिटी है, बुनियादी क्वांटिटी है, किसी और चीज़ से ताल्लुक़ नहीं रखती। तो फंडामेंटल quantities वो quantities होती हैं जो किसी भी चीज़ से ताल्लुक़ ना रखे, डायरेक्ट डिफ़ाइन की जा सके, अपने नेचर से पहचानी जा सकें। अब आ जाते हैं इस चार्ट में, देखते हैं हमारे पास मुख्तलिफ़ चीज़ें मौजूद हैं तो उनको पढ़ लेते हैं। देखें लेंथ, लेंथ क्या होती है हमारे पास? लंबाई। और कोई भी चीज़ हो लंबी हो तो हम पहचान लेते हैं कि भाई इसकी लंबाई इतनी है, ये इतनी बड़ी है। अच्छा, इसका ऐसा यूनिट क्या होता है? मीटर। और इसका सिंबल क्या होता है? एम। अच्छा, एक बात आपने याद रखनी है कि जब भी आप न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो कभी भी आपने यूनिट में जो है वो M E T E R पूरा नहीं लिखना, मीटर, सिर्फ जो सिंबल होता है वो लिखा जाता है एम। अच्छा, एम जो है सिर्फ लेंथ का सिंबल है और किसी भी चीज़ का सिंबल नहीं होगा। सही है, याद रखिएगा, एम जो है वो सिर्फ लेंथ का ऐसा यूनिट का सिंबल होगा और किसी भी यूनिट का नहीं होगा। हर यूनिट का अलग-अलग सिंबल आपको दिया हुआ होगा, तो टेंशन की ज़रूरत नहीं होगी। ये जो चार्ट है याद कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मास, ये भी एक जो है वो इंडिपेंडेंट क्वांटिटी है, यानी फंडामेंटल बुनियादी क्वांटिटी है। और मास को आप कैसे पहचानते हैं? आपने हाथ में लेके वज़न करके पहचान लेते हैं, ठीक है। लेकिन ज़्यादा एक्यूरेट पे एक्यूरेट मास निकालने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं? मुख्तलिफ़ तराजू और मुख्तलिफ़ डिजिटल जो है वो हम चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। जैसे कि ति-, डिजिटल तराजू आ गया है, इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, मास का जो यूनिट है वो है किलोग्राम, और शॉर्ट में कैसे लिखेंगे, सिंबल क्या होगा? केजी।
टाइम, टाइम क्या है हमारे पास, जो वक्त है वो हमारे पास टाइम है, ये एक इंडिपेंडेंट क्वांटिटी है, आज़ाद है, तो इसका यूनिट है सेकंड, ऐसा यूनिट सेकंड। मिनट जो है इसका यूनिट नहीं है, तो आपके पास इसका सिंबल एस है। एम्पेयर, एम्पेयर किसका यूनिट है, करंट, जो हमारे घर में इलेक्ट्रिक करंट आ रहा है वो भी एक बेसिक क्वांटिटी है। अच्छा, करंट जो है वो दो चीज़ों से मिलकर बनता है, चार्ज और टाइम से, यानी कितना चार्ज गुजर रहा है कितने टाइम में, तो ये हमारे पास क्या होता है, करंट। लेकिन इसे जो है वो बेसिक क्वांटिटी ही माना जाता है, इसे फंडामेंटल quantities कहा जाता है, फंडामेंटल क्वांटिटी कहा जाता है। टेम्परेचर, किसी भी चीज़ को आप हाथ लगाएं, आपको गर्म या ठंडा महसूस हो तो ये टेम्परेचर की वजह से आपको पता चलता है। अगर आपने किसी बॉल को हाथ लगाया, मेटल बॉल है, हाथ लगाया, वो बहुत टेम्परेचर में रखी हुई थी तो आपको गर्म महसूस होगा, तो आप क्या कहेंगे, टेम्परेचर ज़्यादा है। अब आपने जो है वो किसी बॉल को हाथ लगाया, वो ठंडी जगह पे रखी हुई थी, आपको ठंडी महसूस होगी तो उसका टेम्परेचर कम कहेंगे आप। ये भी एक फंडामेंटल क्वांटिटी है। केल्विन इसका जो है वो यूनिट है और इसको के से डिफाइन किया जाता है। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, हमारे पास मुख्तलिफ अमाउंट्स होते हैं सब्सटेंस, यानी कार्बन, हाइड्रोजन, इनके जो अमाउंट्स होते हैं ये जो है हमारे पास अमाउंट्स ऑफ सब्सटेंस कहलाते हैं, यानी कितना हमारे पास कार्बन है, कितना हाइड्रोजन है। तो इसका जो यूनिट है वो होता है मोल, और जो है इसको एम ओ एल मोल लिखा जाता है, ठीक है, एम ओ एल मोल लिखा जाता है। ल्यूमिनस इंटेंसिटी यानी शिद्दत, कोई चीज़ कितनी शिद्दत से किसी पे लग रही है, तो कैडेला इसका यूनिट और सी डी से इसे शॉर्ट फॉर्म में डिफाइन किया जाता है। तो ये तो मैंने आपको फंडामेंटल quantities बता दी जो किसी भी चीज़ से ताल्लुक़ ना रखें, डायरेक्ट डिफाइन की जा सकें। सिर्फ आपको नंबर और यूनिट की ज़रूरत हो, आप बता दो कि भाई ये लेंथ है। अब जो है हमारे पास ड्राइव quantities आ गई, यानी ये जो हम बड़ी बड़ी डेरिवेशंस करते हैं, बड़े बड़े फार्मूले लगाते हैं, किस लिए लगाते हैं कि ड्राइव quantities को हासिल किया जा सके। अच्छा, अब अगर आपसे कोई पूछ ले वॉल्यूम, तो वॉल्यूम एक ड्राइव क्वांटिटी है, मतलब लेंथ, ब्रेथ, हाइट, ये तीनों मिलकर जो है वॉल्यूम बनाते हैं। तो इनका भी अलग अलग यूनिट होता है, यानी ये जो हमारे पास ड्राइव quantities होती हैं इनके भी अलग अलग यूनिट्स होते हैं। अच्छा, अब आ जाते हैं हम ड्राइव क्वांटिटी का मैंने बता दिया कि ये बेस quantities से मिलकर बनती हैं। ड्राइव quantities कैसे बनती हैं? बेस quantities से मिलकर बनती हैं। अब हमारे पास है वॉल्यूम। वॉल्यूम का यूनिट क्या है? Cubic metre. अब क्यूबिक मीटर क्यों है? इसके अंदर जो है वो तीन आपके पास लेंथ होती हैं। ब्रेथ ये भी एक लेंथ होती है, हाइट ये भी एक लेंथ होती है, और लंबाई ये भी एक लेंथ होती है, यानी ब्रेथ, हाइट और ये सब मिलकर जो है वो वॉल्यूम बनाता है। तो लेंथ, ब्रेथ, हाइट, सही है। लेंथ भी एक क्या है हमारे पास, एक लंबाई भी हमारे पास एक डायमेंशन है, और हमारे पास है हाइट, लंबाई, हाइट लंबाई हो गई, और विड्थ जो है वो चौड़ाई हो गई। तो वॉल्यूम जो है वो तीन चीज़ों से मिलके बनता है, लेंथ, ब्रेथ, हाइट, ठीक है। लेंथ यानी लंबाई, और हाइट यानी ये कितना ऊंचा उठा हुआ है, और ब्रेथ यानी कितना फैला हुआ है, ठीक है। तो ये हमारे पास वॉल्यूम हो गया। तो क्यूबिक मीटर इसका यूनिट होता है, जो कि मीटर क्यूब। मीटर क्यूब का मतलब यहाँ पे तीन जो है वो लेंथ मिल रही है, लेंथ, ब्रेथ, हाइट मिल रही है, तो जो है ये वॉल्यूम बनता है।
वेलोसिटी बहुत ज़्यादा आप पढ़ते हैं कि कितना जो है डिस्टेंस कवर हो रहा है कितने टाइम में, तो ये भी जो एक ड्राइव क्वांटिटी है, मीटर और सेकंड से मिलके बनती है, ठीक है। मीटर और सेकंड को जब हम ड्राइव करते हैं तो ये क्वांटिटी बनती है। यूनिट है मीटर पर सेकंड और शॉर्ट फॉर्म कैसे लिखेंगे? शॉर्ट फॉर्म जो है वो लिखेंगे मीटर और सेकंड के ऊपर इन्वर्स लगाएंगे। यहाँ पर जो इन्वर्स लगा हुआ है ये वन माइनस वन, ये एम पे नहीं है, एस पर है, ठीक है। मीटर पर सेकंड होता है, सेकंड पर मीटर नहीं होता। अच्छा, अब आ जाते हैं फोर्स। तो फोर्स भी एक ड्राइव क्वांटिटी है जो कि एक्सेलरेशन और मास से मिलकर बनती है। तो एक्सेलरेशन खुद एक ड्राइव क्वांटिटी है जो कि नीचे आपको दी हुई है। तो फोर्स का यूनिट है न्यूटन, जो कि एक साइंटिस्ट के नाम पर है, बहुत ही मशहूर साइंटिस्ट हैं आइजैक न्यूटन, उनके नाम पर है, ठीक है। तो इसको जो हम सिंबल इस्तेमाल करते हैं एन। अब फोर्स किसी भी तरह की हो, चाहे वो फ्रिक्शन की फोर्स हो, चाहे वो हमारे पास रेजिस्टेंस की फोर्स हो या एयर रेजिस्टेंस हो, कोई भी फोर्स हो, हमारे पास यूनिट एफ ही रहेगा। जहाँ भी फोर्स कहें यूनिट एफ लगाएं और एफ ही लगा हुआ मिलेगा। डेंसिटी के कितना, डेंसिटी का जो फार्मूला होता है वो होता है हमारे पास कि कितना जो है वो वॉल्यूम में कितना मास फैला हुआ है, यानी मास अपॉन वॉल्यूम। हमारे पास कितने वॉल्यूम में कितना मास फैला हुआ है, इसको करेक्ट करें, कितने वॉल्यूम में कितना मास फैला हुआ है, कितने पर मीटर वॉल्यूम में यानी यूनिट वॉल्यूम में कितना मास फैला हुआ है, ये डेंसिटी होती है। और ये भी दो चीज़ों से मिलकर बन रही है, वॉल्यूम और हमारे पास मास। तो डेंसिटी हमारे पास होता है मास अपॉन वॉल्यूम। इसका जो यूनिट है मीटर पर क्यूबिक मीटर पर किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर, ठीक है। तो क्यूबिक मीटर आपको ऊपर समझा चुका हूँ कि वॉल्यूम का यूनिट होता है। तो केजी पर मीटर का क्यूब, ये आपको जो है वो डेंसिटी का यूनिट हो गया। एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन क्या होती है कि कितना जो है वो वेलोसिटी में टाइम के रिस्पेक्ट से चेंज आ रहा है। तो मीटर पर सेकंड का स्क्वायर, सेकंड का स्क्वायर क्योंकि टाइम दो बार आ रहा होता है तो इसलिए टाइम स्क्वायर में चला जाता है। तो आगे जो ये चीज़ हम ड्राइव करेंगे तो और डिटेल में आपको समझाऊंगा इंशाल्लाह। आने वाले वक्तों में मैं आपको जो है वो न्यूमेरिकल्स भी करवाऊंगा और मुख्तलिफ़ चीज़ें जो है वो फ़िज़िक्स से जो रिलेट करती हैं, जो पेपरों में आती हैं, तमाम चीज़ें आपको करवाऊंगा। तो इंशाल्लाह ये भी जो है आगे जाके आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगी चीज़ें। तो यहाँ पर मैंने आपको जो है वो ड्राइव क्वांटिटी और फंडामेंटल क्वांटिटी समझा दी और तमाम ही यही चीज़ लिखी हुई है। अच्छा, अब द, अब ये पढ़ लेते हैं कि हमारे पास लेंथ क्या होती है। तो लेंथ मैं आपको बता चुका हूँ, द स्टैंडर्ड ऑफ लेंथ क्या है कि कोई भी चीज़ कितनी फैली हुई है, ये हमारे पास लेंथ होती है। और हम लेंथ को कैसे पहचानते हैं कि भाई कोई कित-, कितनी लंबी है कोई चीज़, ये लेंथ होगी, ठीक है। तो लेंथ के जो है मुख्तलिफ यूनिट्स होते हैं, ऐसा यूनिट बता दिया मैंने आपको। लेंथ का जो ऐसा यूनिट होता है वो होता है हमारे पास मीटर, किलोमीटर नहीं होता, मीटर होता है, याद रखिएगा। तो मुख्तलिफ यूनिट भी होते हैं लेंथ के मुख्तलिफ सिस्टम में, इंच, फुट, यार्ड, माइल और मीटर। तो इन सब के जो है वो अलग-अलग रिलेशन बन रहे होते हैं मीटर से, ठीक है। तो हमारे पास जो है मैंने आपको बता दिया कि लेंथ क्या होती है। अच्छा, अब उन इंस्ट्रूमेंट के ऊपर बात करते हैं जो कि लेंथ को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होते हैं।
अब ऐसा तो नहीं है कि आपने अपनी आंखों से देखा और बता दिया कि भाई ये दो मीटर है, या ऐसा तो नहीं है कि आपने अपनी आंखों से देखा तो बता दिया सेंटीमीटर है, या मिलीमीटर देख के बता दिया। तो आपने क्या करना पड़ता है, आपको इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करना करने पड़ते हैं लेंथ को मेजर करने के लिए। तो उन इंस्ट्रूमेंट के ऊपर बात करते हैं। और इंस्ट्रूमेंट वो सबसे पहला इंस्ट्रूमेंट जो आपको दिया हुआ है वो दिया हुआ है मीटर रूल। अब मीटर रूल क्या चीज़ है ये जो है हम यहाँ पर पढ़ेंगे। तो मीटर रूल एक स्केल ही होता है, ज़्यादा जो है आपको इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, मैं आपको समझा दूंगा, आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगी बात। देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि a meter rule is a device which is use to measure length of different object. वही बात हो रही है कि मीटर रूल एक डिवाइस है, यानी एक स्केल है जो कि इस्तेमाल किया जाता है डिफरेंट लेंथ को मेजर करने के लिए। यहाँ पर आपको डायग्राम नज़र आ रही होगी 1.13 मीटर रूल। होता किस तरह का है आपको बताता हूँ। आपके पास जो स्केल होता है ना, नॉर्मल स्केल, वो भी एक मीटर रूल होता है, सही है, वो भी एक मीटर रूल। आप जो लंबी लंबी लाइनें लगे हुए देख रहे होते हैं उस पर ऊपर कोने में, तो एक लाइन जो है वो इंच की भी बनी हुई होती है, यानी एक तरफ जो है आप उससे इंच को भी मेजर कर सकते हैं और एक तरफ से आप उसमें सेंटीमीटर में भी मेजर कर सकते हैं। तो ये जो स्केल होते हैं मुख्तलिफ़ तरीके के बनाए जाते हैं। किसी स्केल में जो है आप लेंथ को मीटर में मेजर कर सकते हैं, किसी में सेंटीमीटर में और किसी में जो है वो इंच में। तो वो मुख्तलिफ़ किस्म मुख्तलिफ़ किस्म के जो है वो स्केल्स बनाए जाते हैं। तो अगर आप अपना नॉर्मल स्केल देखें तो उसमें भी रीडिंग आपको लिखी हुई नज़र आएगी, वो भी एक मीटर रूल है। अच्छा, पहले जो है ये लकड़ी से बनाए जाते थे, लकड़ी पे बनाए जाते थे क्योंकि प्लास्टिक जो है वो उस टाइम पे नहीं होता था इतना ज़्यादा और इतना ज़्यादा उसका इस्तेमाल नहीं होता था। लेकिन अब मॉडर्न दौर है तो प्लास्टिक पे बनाए जाते हैं। पहले आपको पता होगा कि आज से कुछ साल पहले लोहे के स्केल भी आते थे, उसके ऊपर भी जो है वो इंच में और मुख्तलिफ़ तरह से रीडिंग्स दी हुई होती थी। तो यहाँ पर अब एक बात करते हैं कि एक मीटर कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है। सिंपल है, एक मीटर जो है वो हंड्रेड सेंटीमीटर के बराबर होता है। और किसी भी लेंथ के यूनिट को, किसी भी लेंथ को सेंटीमीटर में कैसे लेके जाते हैं, मीटर में कैसे लेके जाते हैं, इंशाल्लाह जब न्यूमेरिकल करेंगे तो फुल करके आपको समझाऊंगा। अच्छा, यहाँ पर एक बात और याद रखिएगा कि टेन टेन सेंटीमीटर जो होता है वो वन मिलीमीटर के बराबर होता है, ठीक है। तो ये बात आपने याद रखनी है। तो ये जो है हमारे पास मीटर रूल एक सिंपल स्केल होता है जो लेंथ को मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सिंपल डेफिनेशन याद रखें कि एक ऐसा स्केल जो कि इस्तेमाल किया जाता है लेंथ को मेजर करने के लिए, तो ये है मीटर रूल। अब आ जाते हैं वर्नियर क्लिपर। अब आप मीटर रूल से कोई चीज़ मेजर करते हैं तो अक्सर आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा ड्यूरिंग द स्टडी और आपकी क्लास में कि वो जो है आपने ज़ीरो पे एक हिस्सा रखा और एक हिस्सा आपने रखा, एक, एक हिस्सा आपने ज़ीरो से मैच करवा लिया, लेकिन दूसरा हिस्सा जो है या तो टेन से पहले आ रहा होता था या टेन के बाद, या अगर फाइव तक मेजर कर रहे हैं तो फाइव से थोड़ा पहले आ रहा होता था, फाइव से थोड़ा बाद। तो यहाँ पर जब आ रहा होता है तो गलती हो जाती है, यानी एक्यूरेट फाइव पर नहीं आ रहा, आ, या तो फाइव से थोड़ा आगे आ रहा है या तो थोड़ा पीछे। तो ये जो है हमारे पास एरर आ जाता है, ये हम मेजर नहीं कर पाते कि भाई ये टोटल कितने सेंटीमीटर या कितने मीटर का है या कितने इंच का है। तो इस चीज़ को जो है वो हमारे पास वर्नियर क्लिपर ख़त्म कर देता है। वर्नियर क्लिपर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि लेंथ को मेजर करने के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ये जो है वो ज़्यादा एक्यूरेट जो है वो लेंथ को मेजर करता है। अब आपसे पूछा जाए कि भाई हमारे पास मीटर रूल जो है वो ज़्यादा अच्छा, अच्छी तरीके से लेंथ को मेजर करता है या वर्नियर क्लिपर, तो आप बोलेंगे कि वर्नियर क्लिपर जो है वो ज़्यादा अच्छी तरह से लेंथ को मेजर करता है। अब इसको जो है वो पढ़ते हैं कि इसमें थोड़ा सा लिखा हुआ क्या है। थोड़ी सी इंग्लिश आपको पढ़ देता हूँ ताकि आपको समझ में आए कि जो मैं बात बता रहा हूँ वो वर्ड टू वर्ड है। अगर आप चाहें तो इसकी इंग्लिश खुद भी पढ़ सकते हैं, मैं एक्यूरेट जो है वो इंग्लिश को ही आपके एक तरह से ट्रांसलेट कर रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए बात, क्योंकि अक्सर जो है मैंने देखा है कि हमें साइंस इसी तरह पढ़ाई जाती है कि इंग्लिश में रीडिंग नहीं करवाई जाती, डायरेक्ट उर्दू में लेक्चर दिया जाता है। लेकिन बुक से ही पढ़ा रहा हूँ आपको मैं, और इंग्लिश भी थोड़ी बहुत पढ़ देता हूँ ताकि आपको और अच्छी तरह समझ में आ जाए। A vernier caliper is a precision instrument that can be used to measure internal and external distance extremely accurate. तो इसमें क्या कहा जा रहा है, प्रिसीजन का मतलब होता है बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है। तो ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि लेंथ को ही मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, चाहे इंटरनल हो या एक्सटर्नल। अब आपके पास जो है एक रिंग है जो कि आपको वर्नियर क्लिपर में नज़र आ रही होगी। तो वर्नियर क्लिपर की शेप देख लीजिए किस तरह की है। इसका जो मुंह है इसे जो है वो जॉ कहा जाता है, J A J A W S, jaws कहा जाता है, ठीक है। इसके मुंह को यानी इसके दांती को, ये देखें मुंह जैसा बना हुआ है, दांत जैसा बना हुआ है। तो वर्नियर क्लिपर दो तरह के होते हैं, एक होता है आम वर्नियर क्लिपर और एक होता है डिजिटल वर्नियर क्लिपर। तो आम वर्नियर क्लिपर में जो रीडिंग आती है वो लिखी हुई होती है, यानी स्केल के ऊपर लिखी हुई होती है। एक आम स्केल होता है उसके ऊपर लिखी हुई होती है। लेकिन जो हमारे पास डिजिटल वर्नियर क्लिपर होता है उसके ऊपर जो रीडिंग आती है वो डिजिटली आती है, यानी नंबर लिखे हुए आ रहे होते हैं। जैसे कि आपके पास आम वॉच होती है जिसके अंदर जो है वो कांटे होते हैं, जिसे एनालॉग वॉच भी कहा जाता है, और डिजिटल वॉच होती है जिसके अंदर नंबर आ रहे होते हैं। तो इसी तरह से वर्नियर क्लिपर भी दो तरह के होते हैं, एक होता है आम वर्नियर क्लिपर जिसे वर्नियर क्लिपर कहा जाता है, और एक होता है डिजिटल वर्नियर क्लिपर। तो इस चीज़ में ध्यान रखें कि डिजिटल और आम जो वर्नियर क्लिपर है इसमें फ़र्क रखें, ठीक है।
तो ये इंटरनल और एक्सटर्नल इंटरनल और एक्सटर्नल जो डिस्टेंस होता है उसको ईजिली मेजर कर सकता है। अब इंटरनल डिस्टेंस क्या है? अब आपको एक रिंग है, रिंग के अंदर भी जो एक जगह घिर रही है तो वो इंटरनल डिस्टेंस हो गया। एक्सटर्नल डिस्टेंस तो रिंग के बाहर की जो जगह है, जैसे कि ये लगा हुआ है तो एक्सटर्नल डिस्टेंस हो गया। तो बहुत एक्यूरेट जो है ये मेजर कर रहा होता है। लेकिन यहाँ भी जो है वो गलती आ जाती है कि ये जो है काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट तो मेजर कर लेता है, लेकिन फिर भी इसमें भी थोड़ी बहुत गलती जो है वो मिलीमीटर में गलतियाँ आ जाती हैं। ये सेंटीमीटर में मेजर कर रहा होता है, लेकिन फिर भी इसमें भी कहीं ना कहीं गलतियाँ आ जाती हैं, ठीक है? क्योंकि अब मिल मीटर से आप जो है वो सेंटीमीटर में आ गए, लेकिन हमारे पास एक और भी छोटा यूनिट होता है लेंथ का, जो कि जो कि हमारे पास मिलीमीटर होता है। तो सेंटीमीटर तक तो आप सही आ गए, अब मिलीमीटर का भी एरर आ जाए। तो इस तरह के एरर एरर को इंस्ट्रूमेंट एरर भी कहा जाता है, क्योंकि ये बहुत छोटी छोटी होती जाती है। अच्छा, अब आ जाते हैं माइक्रोमीटर स्क्रू गेज। ये भी वो डिवाइस है जो कि इस्तेमाल की जाती है लेंथ को मेजर करने के लिए या फिर किसी चीज़ के डायमीटर को मेजर करने के लिए। अब डायमीटर क्या होता है? देखें कोई सर्कल बन रहा है, सर्कल का जो बीच का जो लाइन होती है ना, जो कि सेंटर से गुजर रही होती है और एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जो है वो होती है, यानी सर्कल के एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक है और सेंटर से गुजर रही है, तो ये हमारे पास डायमीटर होता है और डायमीटर का हाफ रेडियस होता है। तो माइक्रोमीटर स्क्रू गेज भी जो है ये एक लेंथ को मेजर करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली डिवाइस है, ठीक है। दे थोड़ा सा यहाँ पर भी पढ़ लेते हैं क्या क्या लिखा हुआ है। Screw gauge is extensively used in engineering field for obtaining precision measurements. तो ये भी जो है वो कहाँ इस्तेमाल होती है, इंजीनियर इस्तेमाल करते हैं इंजीनियरिंग फील्ड में। तो ये जो है वो काफ़ी जो है वो प्रिसीजन यानी काफ़ी अच्छी जो है वो रीडिंग देता है और इसकी जो रीडिंग है वो स्टूडेंट हमारे पास मिलीमीटर में आ रही होती है। ये किस में रीडिंग दे रहा होता है? ये हमारे पास जो है वो मिलीमीटर में रीडिंग दे रहा होता है। तो इसमें जो गलतियाँ होती हैं वो कम हो जाती है बहुत हद तक, यानी रूलर यानी जो हमने मीटर रूल पढ़ा और स्क्रू गेज पढ़ा उसके मुकाबले में बहुत कम इसमें एरर होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो है मिलीमीटर में जाकर आपको रीडिंग दे रहा होता है। तो ये काफ़ी महंगा भी होता है रूलर और जो है वो वर्नियर क्लिपर के मुकाबले में। वर्नियर क्लिपर सस्ता होता है और रूलर उससे भी सस्ता होता है। तो रूल ये जो आपके पास मीटर रूल होता है ये तो आप खुद भी ख़रीद लेते हैं पाँच दस रुपये में, लेकिन आप जो है वो वर्नियर क्लिपर और स्क्रू गेज नहीं खरीदेंगे। क्यों? क्योंकि ये महंगी डिवाइस होती हैं। तो सिंपल याद रखें, स्मॉल डिस्टेंस को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे एक बॉल है बिल्कुल छोटी सी, समझे छोटा सा आपके पास डायमंड है या छोटा सा डायमंड मोती है, अब उसके डिस्टेंस को कैसे मेजर करेंगे आप? उसके डिस्टेंस को आप जो है वो स्क्रू गेज की मदद से मेजर करेंगे। जैसा कि यहाँ पर आप डायग्राम में देख सकते हैं, फ्रेम मौजूद है और एनविल और स्प्लिन स्प्लिंट मौजूद है आपके पास, और आपके पास यहाँ स्लीवी मौजूद है और टिम्बल और यहाँ पर रेक चेड मौजूद है। तो ये जो है इसके हिस्से होते हैं जो कि नाम दिया हुआ है।
तो आप इजीली इनको याद कर सकते हैं देख के कि भाई जो हिस्सा हमारे पास जिस हिस्से के दरमियान में कोई चीज़ मौजूद होगी तो एक हिस्सा जो है वो एनविल कहलाएगा और दूसरा हिस्सा जो है वो स्पिंडल कहलाएगा। तो ये जो है आप इस तरह से याद कर सकते हैं। और ये जो है वो घुमाया जाता है पीछे से, फिर ये जो है वो जो है क्या करता है, जब हम घुमाते हैं तो ये जो है वो चीज़ को होल्ड कर लेता है और फिर हम जो है वो रीडिंग देख लेते हैं कि क्या रीडिंग आ रही है, जैसा कि आपको डायग्राम में ईजीली नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ पर मैंने जो है आपको स्क्रू गेज समझा दिया। अब आ जाते हैं हम अपना स्क्रू गेज ख़त्म हो जाने के बाद इस मास पर आ जाते हैं कि मास क्या होता है। देखिए मास जो है हमारे पास ये भी एक बेस क्वांटिटी है जो कि हम ऊपर पढ़ चुके हैं, यानी फंडामेंटल क्वांटिटी। फंडामेंटल का मतलब होता है बुनियादी। अच्छा, मास क्या कैसे जो है इसको कैसे कंसीडर किया गया कि हमारे पास एक जो है प्लेटिनियम की रॉड थी या प्लेटिनियम का सिलेंडर था, तो उसका जितना मास बन रहा था ना उसे जो है एक केजी ले लिया गया। उसका जितना मास बन रहा था उसे जो है वो एक केजी ले लिया हमने। अब यहाँ पर आपके दिमाग में सवाल आएगा कि एक केजी कितने के बराबर होता है, तो बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल करने वाली चीज़ है कि हम दूध लेने जाएं या हम आलू, टमाटर, प्याज या मुख्तलिफ़ चीज़ें जो हम ख़रीदते हैं मार्केट में केजी में ख़रीदते हैं। ऐसा तो नहीं है वो बोलता भाई कि मैंने जो है तुम्हें मिलीग्राम दे दिया। अगर कोई बहुत ही महंगी चीज़ ख़रीद रहे हैं तो वो मिलीग्राम में आती है। जैसे कि हमारे पास मुख्तलिफ़ मसाले हो गए जो कि बहुत महंगे होते हैं, मिलीग्राम में आ रहे होते हैं, जिसमें जो है हमारे पास केसर एक महंगा तरीन मसाला है, वो मिलीग्राम में आता है। तो अगर हम बड़ी चीज़ें ख़रीदते हैं जैसे आलू, प्याज, टमाटर, तो वो केजी में कहता है या तो कभी ग्राम में लिख दिया जाता है, लेकिन मिलीग्राम तो नहीं कहा जाता। तो एक केजी जो है वो बराबर होता है थाउजेंड ग्राम के। अच्छा, वन ग्राम जो है वो थाउजेंड मिलीग्राम के बराबर होता है। तो यहाँ पर हमारे पास जो है वो हमने समझ लिया कि भाई स्टैंडर्ड जो है वो मास क्या होता है। तो ये जो है वो प्लेटिनियम की एक सिलेंडर है जिससे कंसीडर करके निकाला जाता है, यानी प्लेटिनियम का सिलेंडर ले लिया, उसका जितना भी मास था अब वो हमें नहीं पता कितना था, लेकिन जितना भी था उसे एक के जी के दिया, ठीक है। अब वो आपके एक के जी एक के जी आलू के बराबर हो गया उसका मास, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर आ जाते हैं फिजिकल बैलेंस। तो फिजिकल का फिजिकल बैलेंस का मतलब ये नहीं कि जिस्मानी बैलेंस, यानी हम अपने जिस्म को बैलेंस कर रहे हैं। फिजिकल बैलेंस एक ऐसी डिवाइस है जो कि मास को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होती है। तो यहाँ पर स्टूडेंट आपको 1.18 में, यानी फिगर 1.18 में जो है वो 18 में जो है आपको फिजिकल बैलेंस नज़र आ रहा है। तो थोड़ा सा पढ़ते हैं कि फिजिकल बैलेंस होता क्या है। A physical balance is an instrument used for measurement of mass. It is mostly used in laboratory. It work on the principle of movements. Movements. सही है, देखें ये क्या होता है, मास को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होता है। अच्छा, आप इसको जो है वो रेड़ी वाले इस्तेमाल नहीं करते, यानी आलू प्याज बेचने वाले इस्तेमाल नहीं करते। आपको लग ही रहा होगा तराजू है, शायद पहले के दौर में इस्तेमाल किया जाता होगा, आलू बेचने वाले इस्तेमाल करते होंगे। देखें ये जो है वो किलो में मास को मेजर नहीं करता, ये जो है वो मिलीग्राम में मास को जो है वो मेजर कर रहा होता है।
तो यहाँ पर मैंने जो है आपको बैलेंस, फिज़िकल बैलेंस के बारे में बता दिया। तो अब इसको जो है वो फर्दर स्टडी करते हैं। तो ये कहाँ पर इस्तेमाल होता है? लेबॉरेटरी में, यानी जो जगह होती हैं जहाँ पर जो है हम मुख्तलिफ़ एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ों को देखते हैं, वहाँ पर इस्तेमाल होता है। और रीडिंग्स के बारे में भी मैंने बता दिया कि मिलीमीटर और सेंटीमीटर या सॉरी मिलीग्राम और जो है वो ग्राम में ये रीडिंग दे रहा होता है। तो इससे हम भारी वज़न को जो है वो मेजर नहीं करते। अच्छा, आपने देखा होगा कि आप जब सब्ज़ी लेने जाते हैं या कुछ लेने जाते हैं तो वहाँ पर जो तराजू रखा हुआ होता है वो किसी शीशे के बॉक्स में नहीं होता, बल्कि ऐसे ही रखा हुआ होता है, उस पर मट्टी भी लगी हुई होती है, उसके ऊपर सब कुछ जो है वो गंदा हो रहा होता है। लेकिन इसको जो है वो एक शीशे के बॉक्स में रखने की क्या ज़रूरत है? देखिए, शीशे के बॉक्स में रखने की ये ज़रूरत है कि जब हम इससे कोई चीज़ मेजर कर रहे होते हैं ना, तो जब उस पर हवा लगती है, एयर लगती है, तो मेजरमेंट में एरर आ जाता है, क्योंकि हम जो है वो मिलीग्राम की बात कर रहे हैं और ग्राम की। तो मिलीग्राम और ग्राम की जब हम चीज़ मेजर करेंगे ना, तो हवा अगर उस पर लगेगी तो मेजरमेंट में फ़र्क आएगा, मेजरमेंट ख़राब होगी। तो शीशे के बॉक्स में रख देने की वजह से अंदर हवा नहीं जाती, तो फिर मेजरमेंट और अच्छी तरह से हो पाती है। तो जब हम आम दुकानों पे जाते हैं, जब हम आम दुकानों पे जाकर कोई चीज़ ले रहे होते हैं तो वो केजीज़ में मेजर कर रहे होते हैं, तो केजी में तो हवा कोई इतना फ़र्क नहीं करती। अब ऐसा नहीं है कि उसने आपको आधा किलो चीज़ दी, उस दिन हवा तेज़ चल रही थी तो वो एक किलो हो गई, ऐसा नहीं होगा। हाँ, अगर हवा इतनी तेज़ चल रही है कि चीज़ें उड़ रही हैं तो उधर भी फ़र्क पड़ जाएगा, लेकिन इतनी तेज़ उधर हवा नहीं चल रही होती। लेकिन इसमें जो है वो अगर पंखे की हवा भी चल रही होगी तो भी असर कर जाएगा, क्योंकि बहुत छोटा छोटा सा ये मेजरमेंट कर रहा होता है। अब आ जाते हैं इसके ऊपर, बात करते हैं कि ये होता किस तरह का है। तो तराजू की तरह ही होता है, बीच में एक निडल लगी हुई होती है जो कि हमें जो है क्या कर रही होती है, हमें बता रही होती है कि भाई कितना वज़न है कितना नहीं है, और बैलेंस रहनी चाहिए वो। अगर वो बैलेंस नहीं रहेगी तो हम वज़न मेजर नहीं कर पाएंगे। तो हम कोई चीज़ रख देते हैं एक हिस्से में और दूसरे हिस्से में वज़न रखते जाते हैं, तो जब ये जो बीम, जो बीच में आपको बीम नज़र आ रही है, ये सेंटर में आ जाए और बिल्कुल बैलेंस्ड हो जाए, तो इसका मतलब ये है कि आपने उतना वज़न बराबर में रख दिया है जितना वज़न आपने एक साइड पे रखा हुआ है। यानी जि-, जितना वज़न आपने एक पेन में रखा हुआ है उतना वज़न ही दूसरे पेन में हो गया। तो आपको पता चल जाएगा कि भाई ये जो मैंने जार रखा है या बॉटल कितने का है, कितने वज़न का है। तो थोड़ा सा पढ़ते हैं कि इसके किस हिस्से को क्या कहते हैं। देखें, ये जिधर हम चीज़ें रखते हैं उसे तो पेन कहा जाता है, और जहाँ पर हम वेट रखते हैं दूसरे पेन में वो वेट है, यानी जो वज़न हम रख रहे हैं वो वेट हो गया। स्केल जो है वो बीच में लगा हुआ होता है। यहाँ पर जो है डायग्राम थोड़ी वाज़े नहीं है, लेकिन इतनी तो वाज़े कर दी गई है कि समझ में आ रहा हो कि बीच में आपको एक स्केल रखा हुआ नज़र आ रहा होगा। एक बीच में पॉइंटर होता है जो कि हमें बता रहा होता है कि भाई ये कितनी रीडिंग चल रही है, और फिर एक बैलेंसिंग स्क्रू होता है जिसे जो है हम लगाते हैं और ये होल्ड भी किया हुआ होता है पेन को।
और इस तरह से होल्ड किया हुआ होता है कि वज़न जो है वो बैलेंस रहे, मोमेंटम बैलेंस रहे। बीम मैंने आपको बता दिया क्या होती है, और आपके पास जो है वो बीच में जो है वो क्या होती, और एक तरफ आपके पास क्या होती है, एगेट नाइफ और एंड एगेट प्लेट। तो ये भी जो है इसके ऊपर वहीं लगी हुई होती है जहाँ पर बैलेंसिंग स्क्रू मौजूद होता है, ठीक है। और ये जो है वो बीम से भी कहीं ना कहीं जुड़ी होती है। अच्छा, यहाँ पर एक पिलर होता है, पिलर यानी जिस सपोर्ट पर वो रुका हुआ होता है, पिलर आपको पता है क्या होता है। और प्लम यानी प्लम के ये अच्छी तरह से मेजर कर रहा होता है। और बाकी जो है इसके अंदर एक जगह होती है हमारे पास, बीच में एक नॉब लगी हुई होती है। नॉब क्या होती है? नॉब एक लट्टू होता है, यानी इसको हम घुमा भी सकते हैं, घुमा कर जो है इसके बैलेंस को आगे पीछे कर सकते हैं अगर बैलेंस ना हो। और नीचे जो है वो एक स्क्रू लगाए हुए होते हैं ताकि ये बैलेंस रहे, ठीक है, ये ज़मीन से ना चिपका रहे, बैलेंस रहे। तो ये जो है मैंने आपको बता दिया। अब आगे देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। तो स्टूडेंट प्लम का जो मतलब है, जो कि मैंने आपको ऊपर बताया, प्लम का मतलब होता है इम्तिहान करना, यानी फिर ये जो चीज़ होती है देखती है कि कितना जो है वज़न आ रहा है, ठीक है। तो ये मास को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होती है, अच्छी तरह डिफाइन कर दिया। अब आ जाते हैं इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस्ड। अब आपको पता है कि तराजू का सिस्टम जो है वो ख़त्म होता जा रहा है। एक वक्त ऐसा आएगा कि तराजू सिर्फ आपको म्यूज़ियम में ही मिला करेंगे और बताया जाएगा कि भाई ये जो है वो जब नाइन्टीज़ का दौर था या जब ट्वेंटी ट्वेंटी सेंचुरीज चल रही थी तो उस वक्त इसे इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन अब हम डिजिटल चीज़ इस्तेमाल करते हैं। अब तो बहुत से ऐसे ऐप भी आने लगे हैं कि भाई वो बोलते हैं कि आप तस्वीर खींचो या मोबाइल पे चीज़ रख दो तो आपको वज़न पता चल जाए। तो वो तो एक्यूरेट नहीं होते, ना ही वो वज़न बता रहे होते हैं, वो तो एक तुक्का मार रहे होते हैं, ठीक है, वज़न का। तो लेकिन आपने ऐसा जो है वो तराजू देखा हुआ है मेजर करने वाला, बैलेंस करने वाला, कि जो कि डिजिटल होता है, यानी इलेक्ट्रॉनिक होता है। तो आप उसके ऊपर कोई भी चीज़ रख देते हैं, आपको वज़न पता चल जाता है। तो यहाँ पर भी यही बात लिखी हुई है, the digital mass meter is an electronic instrument configured with integra-, integrated circuit and it work on the principle of balancing the force. तो इसके अंदर सर्किट लगा हुआ होता है, तो जब आप म-, वज़न को रखते हैं तो ये मुख्तलिफ जो है वो चीज़ को, मुख्तलिफ जो है वो प्रोसेस को कर कर आपको जो है वो वज़न बताता है। अच्छा, यहाँ पर जो वज़न आपको पता चलता है वो माइक्रोग्राम, मिलीग्राम और किलोग्राम में भी पता चल रहा होता है। तो आप इसकी सेटिंग होती है, अगर आप इसको माइक्रोग्राम पे रखेंगे तो माइक्रोग्राम वज़न बताएगा, मिलीग्राम पे रखेंगे तो मिलीग्राम पे वज़न बताएगा, और किलोग्राम पे वज़न रखेंगे तो किलोग्राम पे वज़न बताएगा। अक्सर आपने देखा होगा कि अगर आप कुछ लेने जाते हैं मार्केट से तो वो जो है अगर आप कम ख़रीदते हैं, यानी आप एक किलो से आधा किलो से कम ख़रीद रहे होते हैं, तो फिर जो दुकानदार होता है वो सेट करता है, वो जो है तराजू को सेट कर रहा होता है। वो क्यों करता है? ताकि आपको जो है वो सही चीज़ मिल सके, क्योंकि किलोग्राम पे जो है वो वज़न अलग आ रहा होता है और माइक्रोग्राम पे अलग आ रहा होता है, तो फ़र्क आ जाता है, एरर आने का ख़तरा रहता है।
तो इसलिए वो ठीक कर लेता है। अब आ जाते हैं टाइम के ऊपर बात करते हैं। तो टाइम क्या है हमारे पास? टाइम जो है हमारे पास एक इंडिपेंडेंट क्वांटिटी है, एक फंडामेंटल क्वांटिटी है, बेसिक क्वांटिटी है। तो आज जो है हमारे पास टाइम, तो हम कैसे पता करते हैं टाइम को? आज जो है हमारे पास टाइम के लिए वॉच मौजूद है जो कि सेकंड बल्कि मिली सेकंड भी बता रही होती हैं कुछ वॉचेस। तो, तो यहाँ पर पहले पढ़ते हैं कि लिखा हुआ क्या है। Before 1960, the standard of time was defined in terms of the mean solar day for the year 1900. The rotation of the earth is now known to vary slightly with time. This motion is not a good one or to use for defining a time standard. तो पहले जो है हम टाइम को कैसे डिफ़ाइन करते थे, यानी 1960 से पहले के भाई सन कितने चक्कर लगा रहा है और कितने दिनों में साल बदल रहे हैं और सूरज को देख देख के टाइम पता करा जा रहा होता था, ये समझ लीजिए। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब जो है वो हमारे पास एक सिस्टम आ गया है टाइम को मेजर करने के लिए। तो इसमें होता क्या है, हमारे पास जो होता है एक सीजियम, सीजियम क्या है, हमारे पास एक एटम है, तो उसका जो इलेक्ट्रॉन यानी उसका जो इलेक्ट्रॉन होता है उसको एक्साइट किया जाता है और डी एक्साइट होने में वो जितना टाइम लेता है, यानी अपर लेवल में भेजा जाता है, फिर जब वो एनर्जी लॉस करके वापस ग्राउंड स्टेट आने में जितना टाइम लेता है उसे जो है वो एक मिनट यानी सिक्सटी सेकेंड मान लिया जाता है। तो जो कि आपको ब्लू में करके लिखा हुआ है, तो वो कितना, कितना टाइम्स होता है, one nine nine two six three one seven seven zero. तो इतना जो है वो टाइम्स होता है, तो इसे जो है वो सिक्सटी सेकेंड मान लिया जाता है एक मिनट। तो टाइम का जो हमारे पास ऐसा यूनिट होता है, स्टैंडर्ड यूनिट, वो होता है ऐसा यूनिट सेकेंड, ठीक है, जो कि 1960 के बाद शुरू हुआ है, 67 में जो है ये हिसाब किताब किया गया था। अब आ जाते हैं कि टाइम को आप मेजर कैसे करेंगे। ये तो मैंने आपको बता दिया कि भाई किस 60 सेकंड किस चीज़ के बराबर होता है, कि सीजियम का एक एटा इलेक्ट्रॉन है, फिर वो डी एक्साइट होने में जितना टाइम लेता है उसे एक सेकंड मान लिया। स्टॉप, स्टॉप वॉच पे आते हैं। देखिए स्टॉप वॉच का यहाँ लिखा हुआ है कि a stop watch is use to measure the time interval between two events. There are two types of stopwatch, mechanical stopwatch and digital stopwatch. तो यहाँ पर आपको स्टॉप वॉच के बारे में बताया जा रहा है। स्टॉप वॉच दो तरह की होती हैं, एक होती है मैकेनिकल, यानी जैसा कि आपको लगा नज़र आ रही होगी फिगर 1.21 में, तो ये जो है हमारे पास को क्या होती है, ये मैकेनिकल स्टॉप वॉच होती है, यानी जिसके अंदर जो है वो एक हमारे पास सुई लगी हुई होती है, निडल होती है जो कि मोशन करती है और हमें टाइम बता रही होती है। तो ये हमारे पास जो है वो मैकेनिकल हो गई, सही है। और दूसरी जो होती है हमारे पास एक डिजिटल होती है। अब डिजिटल स्टॉप वॉच क्या करती है, डिजिटल स्टॉप वॉच जो है वो आपके पास काफ़ी जो है वो इसके अंदर जो लीस्ट टाइम पता स-, पता कर, पता किया जा सकता है, यानी जो सबसे छोटा टाइम पता किया जा सकता है वो 0.01, यानी जैसे ही आप दबा के हाथ वापस दबाओगे तो इतना कम टाइम ये पता कर लेगी। तो ज़्यादा एक्यूरेट टाइम डिजिटल वॉच से ही पता चलता है। डिजिटल का मतलब ही होता है कि भाई जिद्दत आ जाना, अच्छा हो जाना।
तो ये जो हमारे पास स्टेप वॉच होती है किस तरह से काम करती है कि आप जब एक बार प्रेस करते हैं तो ये शुरू हो जाती है और दोबारा प्रेस करते हैं तो ये स्टॉप हो जाती है, और जब आप तीसरी टाइम प्रेस करते हैं तो ये ज़ीरो पर दोबारा आ जाती है और दोबारा से शुरू होती है। तो पहले जो है ये वॉच इस्तेमाल की जाती थी, अगर आप जो है वो लैब्स में जाएँ तो अभी भी ये वॉच मौजूद होती है, लेकिन अब जो है वो टाइम को मेजर करने के लिए, यानी छोटे हिस्से में टाइम को मेजर करने के लिए डिजिटल वॉच का इस्तेमाल किया जाता है। ये भी बिल्कुल वैसे ही काम करती है कि एक इस, एक इसके तरफ होता है एक बटन जिसे आप दबाएं तो स्टार्ट हो जाती है और दोबारा दबाएं तो रुक जाती है, और एक और बटन होता है जिसे अगर आप दबाएं तो ये रीस्टार्ट हो जाती है। तो डिजिटल वॉच इस तरह काम करती है, ठीक है। और ये ज़्यादा एक्यूरेट होती है, ज़्यादा जो है वो प्रिसीजन से ज़्यादा अच्छी तरह से टाइम पता करती है डिजिटल वॉच एनालॉग वॉच यानी आम वॉच के मुकाबले में। अब हमारे पास आखिरी टॉपिक है ह्यूमन रिएक्शन। तो ह्यूमन रिएक्शन क्या होता है इसके ऊपर बात कर लेते हैं। देखिए हमारे पास जो ह्यूमन रिएक्शन टाइम है इसे एरर भी कहा जाता है, यानी आपके पास एक स्टॉप वॉच है, कंसीडर करें, मैं आपको जो है वो जो इधर बात लिखी हुई है वही एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए आपके पास एक स्टॉप वॉच है, जब आपने उसे एक बार दबाया तो वो चलना शुरू हो गई, तो आपने जब उसे रोकना होता है तो आप सोचते हैं और फिर दबाते हैं बटन, तो जब आप बटन दबाते हैं तो उतने में भी कुछ टाइम ज़ाया हो जाता है, यानी आपने तो रोकने का पहले सोचा और बटन बाद में दबाया, तो इतने हिस्से में भी कुछ टाइम ज़ाया हो गया। तो इसे जो है वो ह्यूमन रिएक्शन कहा जाता है। और ह्यूमन रिएक्शन जो आम इंसान का होता है वो होता है ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड से लेकर ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड तक, यानी ये पॉइंट्स में डेसिमल में होता है। यानी देखिए एक रनर दौड़ रहा है, ठीक है, उसने जो है वो दौड़ना शुरू किया, आपने वॉच दबाई तो वो दौड़ता गया, जैसे ही वो फिनिश लाइन पे पहुंचा उसने लाइन क्रॉस कर दी, आपने जो है वो वॉच को दबाने के लिए भी कुछ टाइम लिया, तो जो वॉच को दबाने के लिए आपने टाइम लिया, जो रिएक्शन करने के लिए टाइम लिया, वो एरर है। अब वो जो है वो इजाफी टाइम है, ठीक है, वो टाइम आपको नहीं गिनना था, लेकिन वो भी फिर भी जुड़ गया और वॉच ने वो भी काउंट कर लिया, तो इसे जो है वो ह्यूमन रिएक्शन टाइम कहा जाता है कि वो एरर जो कि ह्यूमन के रिएक्शन करने की वजह से आ रहा होता है, जो कि वो टाइम ले रहा होता है, तो इसे ह्यूमन रिएक्शन टाइम कहा जाता है। तो यहाँ पर जो है मैंने आपको तमाम चीज़ें एक्सप्लेन कर दी, डिवाइसेस जो कि इस्तेमाल होती हैं मेजरमेंट में। अगर फिर भी कुछ रह गया हो या मुझसे कुछ गलती हो गई हो या नहीं समझ में आया हो, क्योंकि लेक्चर देते वक्त कंसंट्रेशन जो है वो पूरी रखनी पड़ती है, कंसंट्रेशन में पॉसिबल है कि बंदे से कोई गलती हो जाए, तो अगर कोई गलती हो या कुछ आपको समझ ना आया हो तो आप जो है वो मुझसे कमेंट में जो है मैसेज करके पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह आपका रिप्लाई कर दूंगा और आपको जो भी चीज़ समझ नहीं आ रही होगी बता दूंगा। So you can message me on comment section और माय पर्सनल नंबर जो कि मैंने आपको व्हाट्सएप पे दिया हुआ है, जो कि कोचिंग का ही नंबर है। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी कुछ समझ ना आया हो तो पूछ लीजिएगा। आखिर में कहूँगा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। class 9 की मैथ भी करवा रहा हूँ, फिजिक्स भी करवा रहा हूँ, इंग्लिश पहले ही कंप्लीट करवा चुका हूँ, तो तीनों चीज़ें आप पढ़ते रहें साथ साथ, और ग्रुप भी क्रिएट करूँगा आने वाले वक्तों में, ताकि उधर भी आपको जो है वो चीज़ें बताता रहूँ स्टडी से रिलेटेड। तो वहाँ भी जो है अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहें तो मैसेज कर दीजिएगा, इंशाल्लाह जैसे ही ग्रुप बनेगा आपको ऐड कर दूँगा।
तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको बात समझ में आई होगी। अगर कुछ नहीं आया हो तो पूछ लीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।